नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आज हम कक्षा छः में विषय हिंदी में चैप्टर चौदह, ओजोन, इसके विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। बच्चों, इस पाठ के लेखक हैं राम गोपाल वर्मा। इनका जन्म 1948 में हुआ था। डॉक्टर राम गोपाल वर्मा का जन्म 1948 में दिल्ली में हुआ था। उन्होंने एम ए, बी एड तथा पी एच डी तक की शिक्षा प्राप्त की। हिंदी साहित्य के आलोक स्तंभ जीवन या अधजले खिलौने, दी अंकीय नाटक, चौकीदार, तीन अंकीय नाटक, मौत एक कबूतर की एकांकी संग्रह, भैंस गई थाने में प्रहसन संग्रह, चूहे का मुकदमा, मंचीय लघु नाटक तथा आला उदल कहानी आदि संग्रह, आला उदल कहानी संग्रह आदि उनकी प्रसिद्ध रचनाएँ हैं। ओजोन वायुमंडल की एक रक्षा परत है। यह समताप मंडल को संतुलित करने वाला वायु है। यह सूर्य से निकलने वाली पराबैंगनी किरणें का अवशोष अवशोषण करके पृथ्वी के जीवन की रक्षा करता है। ओजोन परत पृथ्वी के समताप मंडल में 15 से 35 किमी की ऊंचाई पर स्थित है। मानवीय क्रियाकलापों से यह जीवन रक्षक परत टूट रही है। मशीन, रेफ्री रेफ्रिजरेटर, एरोसोल स्प्रे आदि से उत्सर्जित क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी, वाहनों एवं ईंधन से निकलने वाला धुआँ वगैरह ऑक्सीजन वगैरह ओजोन की परत के लिए अत्यधिक हानिकारक है। प्रस्तुत नाटिका में संवाद के माध्यम से धुएँ से होने वाले मानवीय रोगों एवं जीवन रक्षक परत को पहुँचने वाली हानि के बारे में बच्चे, बच्चों को बताने का प्रयास किया गया है। यहाँ बच्चों पात्र परिचय है। पात्र परिचय, अंजलि, आयु है आठ वर्ष। नीरज, आयु है छः वर्ष। दादाजी, आयु है साठ वर्ष। अंजलि और अंज, अंजलि और नीरज के पापा, इनकी आयु है पैंतीस वर्ष। अंजलि और नीरज की मम्मी, इनकी आयु है तीस वर्ष। डॉक्टर, आयु है चालीस वर्ष।
अंजलि, दादाजी आपके आँखों, आपके आँसू क्यों निकल रहे हैं? नीरज, दादाजी रो रहे हैं। अंजलि, दादाजी क्यों रोएँगे भला? नीरज, दादाजी को मम्मी ने चॉकलेट नहीं दी होगी। क्यों दादाजी? दादाजी, नहीं बच्चों, मैं रो नहीं रहा हूँ, मेरी आँखों में धुआँ चला गया है, इससे आँसू निकल आए हैं। नीरज, दादाजी आँसू, आंसुओं को रोकिए, मेरी मम्मी कहती है कि आँसू बड़े कीमती होते हैं, इन्हें आँखों में ही जोड़ कर रखना चाहिए। अंजलि, चल हट, मम्मी तुझे झूठ मूठ कहती है, तू रोता है, रोता बहुत है, तुझे चुप कराने के लिए दा, दादाजी धुएँ से आँसू क्यों निकलते हैं? दादाजी, धुएँ में जहरीले कण होते हैं, यह धुआँ हवा को अशुद्ध कर देता है। जब यह धुआँ धुएँ वाली अशुद्ध हवा हमारी आँखों में जाती है तो जलन होने लगती है और आँसू निकलते, निकलने लगते हैं। नीरज, और अगर मुँह से, मुँह में चली जाए तो क्या मुँह से भी आँसू निकलेंगे? अंजलि, चुप रह, मुँह से भी कहीं आँसू निकलते हैं? दादाजी, मुँह से आँसू नहीं निकलते, खांसी उठती है और यह हवा सांस के साथ फेफड़ों में चली जाए तो दमा, निमोनिया जैसी बीमारी हो जाती है। नीरज, धुआँ आते ही नाक और मुँह को रुमाल से बंद कर लेना चाहिए। अंजलि, तुझसे किसी ने कहा? नीरज, टीवी में एक आंटी ने और आंटी ने टीवी में यह भी बताया था कि हमें अपनी कार नहीं चलानी चाहिए, उसमें से धुआँ निकलता है। अंजलि, यह धुआँ है, यह धुआँ है न दादाजी? नीरज, नहीं नहीं, यह सच है। अंजलि, चुप कर, गंदी बातें करता है, तब तो दादाजी सड़क पर कोई भी गाड़ी नहीं चलेगी, हम स्कूल कैसे जाएँगे, पापा ऑफ़िस कैसे जाएँगे?
नीरज, साइकिल से। अंजलि, तेरे तेरा मतलब है कि मम्मी भी साइकिल साइकिल चलाएगी? दादाजी, नहीं बच्चों, सभी गाड़ियाँ बंद नहीं होगी। सरकार उन गाड़ियों को बंद करेगी जिस जिनसे बहुत धुआँ निकलता है। सरकार ने अब ऐसे कारखाने भी बंद कर दिए हैं। बड़े बड़े शहरों में अब कारखाने बिजली से चलते हैं, उनसे धुआँ नहीं निकलता। नीरज, कारखाने बंद हो गए तो चॉकलेट कहाँ से आएगी? चॉकलेट भी तो कारखाने से, कारखानों में बनती है। अंजलि, तुझे तो अपनी चॉकलेट की ही पड़ी है। दादाजी, धुएँ से और भी हानियाँ होती हैं। दादाजी, धुएँ के कण ओजोन गैस को नष्ट करते हैं। जो धुआँ हवाई जहाज़ों से निकलता है या इन गाड़ियों का धुआँ उठकर वहाँ यहाँ से बीस किलोमीटर ऊपर आकाश में चला जाता है। वहाँ ओजोन गैस को हानि पहुँचाता है। वहाँ ओजोन गैस होती है। अंजलि, ओजोन गैस क्या होती है दादाजी? नीरज, ओजोन गैस नहीं जानती? अंजलि, हाँ हाँ तू बड़ा जानता है। नीरज, हाँ हाँ जानता हूँ, डॉन फ़िल्म में सिगार पीता है ना, उसके मुँह से निकलती है ओजोन गैस। अंजलि, तू पागल है, आप बताइए ना दादाजी। दादाजी, यहाँ से बीस तीस किलोमीटर दूर आकाश में ओजोन गैस होती है। यह पृथ्वी के चारों ओर घेरा बनाए रहती है। इसकी मोटाई भी कई किलोमीटर की होती है। यह सूर्य की किरणों को रोकती है। ओजोन गैस न हो तो सूर्य की किरणों, किरणें इतनी गर्म है कि हमें मानो जला डालेगी। किरणों के तीखेपन को रोककर पृथ्वी पर गर्मी को कम करती है। ओजोन गैस अगर धुआँ बढ़ता गया तो एक दिन ओजोन गैस समाप्त हो जाएगी और अंजलि, और हम सब मर जाएँगे। नीरज, फिर तो गाड़ी चलाना बंद ही करना पड़ेगा। चलो अच्छा है। अंजलि, क्या अच्छा है? नीरज, स्कूल नहीं जाना पड़ेगा।
अंजलि, तब तो तू बुद्धू ही रह जाएगा। मगर दादाजी, ओजोन गैस आती कहाँ से है? अगर यह गैस ज़्यादा मात्रा में बनने लगे तब तो यह समस्या ही नहीं होगी। दादाजी, ओजोन की मात्रा वायु में दस लाख भाग के केवल दस भाग मात्र है। यह अपने आप बनती है जब सूर्य की किरणों के विकिरण का टकराव ऑक्सीजन से होता है तो उसका कुछ भाग ओजोन गैस में बदल जाता है। किंतु रॉकेट, हवाई जहाज़, बमों का फटना, बारूद का जलना और कई प्रकार की फैक्ट्री से निकलती गैसों से यह समाप्त हो रही है। नीरज, इसका क्या, इसका मतलब है कि हमें दीपावली भी नहीं मनानी चाहिए, उसमें भी बारूद जलता है, जहरीला धुआँ निकलता है। दादाजी, मनानी तो चाहिए पर बारूद जलाकर नहीं, दीपक जलाकर। दादाजी को खांसी उठने लगती है, उन्हें दमे की शिकायत है। अंजलि, क्या हुआ दादाजी, खांसी क्यों उठने लगी? नीरज, मम्मी को बुलाओ, पापा को बुलाओ। नीरज चिल्लाता हुआ जाता है। मम्मी नीरज, मम्मी पापा, दादाजी को बहुत ज़ोर से खांसी उठ रही है। मम्मी पापा दोनों आते हैं। नीरज बाद में बाद में पानी लाता है। पापा, फिर आपकी खांसी खा आप फिर आपकी सांस में धुआँ गया होगा। मम्मी, अंजलि बेटी पानी लाओ। नीरज, लो मम्मी। दादाजी को पानी पिलाते हैं। खांसी ठीक होती है पर दमा चलता रहता है। पापा तुम पिताजी पापा तुम पिताजी को उनके कमरे में ले चलो, डॉक्टर को फ़ोन करना पड़ेगा। दोनों दादाजी को अंदर ले जाते हैं। अंजलि और नीरज रह जाते हैं। अंजलि, दादाजी धुएँ से बीमार हुए हैं। नीरज, मैं धुआँ करने वालों को मार दूँगा, अगर दादाजी को कुछ हो गया तो मैं उन्हें आ, मैं उन्हें नहीं छोड़ूँगा। अंजलि, हम उन्हें मारना नहीं हमें उन्हें मारना नहीं है। नीरज, समझाना होगा। नीरज, समझाना होगा। अंजलि, हाँ, दादाजी ने जो बातें हमें बताई हैं वे उन्हें बतानी होगी। नीरज।
कोई नहीं सुनेगा तुम्हारी तुम्हारी। मैंने फ़िल्मों में देखा है, जो गंदे आदमी होते हैं वे दूसरों की नहीं सुनते, उनके लिए एक एक नहीं हज़ार दादाजी भी मर जाए तब भी बंद नहीं करते जहर फैलना फैलाना। हाँ, जब हीरो का घूंसा पड़ता है ना तब उन्हें अक्ल आती है। अंजलि, फिर हम उनके आगे हड़ताल करेंगे, पोस्टर बनवाएँगे, मेरे पास कलर है, हम पोस्टर लिखेंगे और चिल्ला चिल्ला कर नारे लगाएँगे। अंजलि, धुआँ बंद करो नीरज, धुआँ बंद करो। अंजलि, जन जीवन को बचाओ नीरज, जन जीवन को बचाओ। अंजलि, धुआँ बंद करो नीरज, धुआँ बंद करो। अंजलि, ओजोन को बचाओ नीरज, ओजोन को बचाओ। दोनों नारे लगाते चले जाते हैं। डॉक्टर आता है, उन्हें देखते हुए अंदर जाता है, पर्दा गिरता है। यहाँ बच्चों ये पाठ पूरा होता है। अब हम शब्दार्थ टिप्पणी पढ़ेंगे। ओजोन एक गैस, खांसी एक प्रकार का कफजन्य रोग, दमा श्वासोश्वास से संबंधित जटिल रोग, निमोनिया वायरल से होने वाला रोग, टीबी फेफड़ों से संबंधित एक गंभीर रोग। बच्चों अब हम आगे अभ्यास के प्रश्न देखेंगे। पहला प्रश्न है, एक एक वाक्य में उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है बच्चों, नीरज तथा अंजलि का क्या रिश्ता है? इस प्रश्न का उत्तर है बच्चों, नीरज तथा अंजलि दोनों भाई बहन हैं। दूसरा प्रश्न है बच्चों, दादाजी को क्या तकलीफ थी? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, दादाजी की आँखों में आँसू आ रहे थे। तीसरा प्रश्न है बच्चों, दादाजी की आँखों से आँसू किस वजह से निकल रहे थे? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, दादाजी की आँखों में धुआँ चला गया था इसलिए आँसू आ रहे थे। चौथा प्रश्न है बच्चों, ओजोन क्या है? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, पृथ्वी से 20-30 किलो 20-30 किमी दूर आकाश में गैस होती है जिसे ओजोन गैस कहते हैं। पांचवा प्रश्न है बच्चों, धुएँ की वजह से कौन कौन से रोग हो सकते हैं? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, धुएँ की वजह से दमा, निमोनिया जैसे रोग हो सकते हैं।
दूसरा प्रश्न है बच्चों, एक या दो वाक्य में उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, धुएँ से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, धुएँ से बचने के लिए हमें नाक मुंह को रुमाल से बंद करना कर लेना चाहिए। दूसरा प्रश्न है बच्चों, दादाजी को किस बीमारी की शिकायत है? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, दादाजी को दमे की बीमारी की शिकायत है। तीसरा प्रश्न है बच्चों, हमें दीपावली कैसे मनानी चाहिए? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, हमें दीपावली बारूद जलाकर नहीं, दीपक जलाकर मनानी चाहिए। तीसरा है बच्चों, सही या गलत का चिन्ह लगाइए। पहला है, ओजोन एक जीवन रक्षक गैसीय परत है, तो इसका सही आएगा। दूसरा है बच्चों, ओजोन पृथ्वी के निचले स्तर में पाई जाती है, तो ये गलत आएगा। धुएँ में जहरीले गैस के कण होते हैं, तो ये सही आएगा। दादाजी रो रहे थे, तो ये गलत आएगा। यहाँ पे बच्चों अभ्यास के प्रश्न पूरे होते हैं। अब हम स्वाध्याय के प्रश्न देखेंगे। पहला प्रश्न है, एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न है बच्चों, दादाजी के अनुसार सरकार किन गाड़ियों को बंद कर देगी? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, दादाजी के अनुसार जिन गाड़ियों में से अधिक धुआं निकलता है उन गाड़ियों को सरकार बंद कर देगी। दूसरा प्रश्न है बच्चों, धुएँ के कण किसे धुएँ के कण किसे नष्ट करते हैं? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, धुएँ के कण ओजोन गैस को नष्ट करते हैं। तीसरा प्रश्न है बच्चों, ओजोन परत सूर्य की किन किरणों को हम तक पहुंचने से रोकती है? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, ओजोन परत ओजोन परत सूर्य की तीखेपन गर्म किरणों को रोककर हम तक पहुंचने से रोकती है। चौथा प्रश्न है बच्चों, वायुमंडल में ओजोन की मात्रा कितनी है? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, वायुमंडल में ओजोन की मात्रा वायु में वायु में दस लाख भाग में केवल दस भाग मात्र है। दूसरा प्रश्न है बच्चों, दो या तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न है, हमें धुआँ हमें किस प्रकार हानि पहुंचाता है? इस प्रश्न का उत्तर है बच्चों, धुएँ में जहरीले कण होते हैं जो हवा को अशुद्ध कर देता है। जब वह आँखों में जाती है तो आँखों में आँसू निकलते हैं। मुँह द्वारा फेफड़ों में चली जाए तब दमा, निमोनिया जैसी बीमारियाँ होती है। धुएँ के कण ओजोन गैस को नष्ट कर देता है, जिसे गर्म गर्म जिससे गर्मी बढ़ती है। दूसरा प्रश्न है बच्चों, ओजोन परत हमारी किस प्रकार रक्षा करता है? ओजोन गैस, ओजोन परत हमारी किस प्रकार रक्षा करती है? इस प्र, इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, ओजोन परत सूर्य की किरणों को रोकती है। ओजोन गैस न हो तो सूर्य की किरणों, किरणें इतनी गर्म है कि हमें जला डालेगी। किरणों के तीखेपन को रोककर पृथ्वी पर गर्म, गर्मी को कम करती है। तीसरा प्रश्न है बच्चों, ऑक्सीजन से ओजोन गैस किस प्रकार बढ़ती है? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, ओजोन परत की सुरक्षा, सॉरी बच्चों, ओजोन गैस अपने आप बनती है। जब सूर्य की किरणों के विकिरण का टकराव ऑक्सीजन से होता है तो उसका कुछ भाग ओजोन गैस में बदल जाता है। चौथा प्रश्न है बच्चों, ओजोन परत की सुरक्षा के लिए हमें क्या करना चाहिए? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, ओजोन परत की सुरक्षा के लिए जिन गाड़ियों में से धुआँ निकलता हो उन्हें बंद कर देना चाहिए। जो कारखाने अधिक धुआँ निकालते हैं उन्हें भी बंद कर देना चाहिए तथा बिजली के चल बिजली से चलना चाहिए। पोस्टर लगाकर लोगों को जागरूक करना चाहिए। पांचवा प्रश्न है बच्चों, अंजलि ओजोन की रक्षा के लिए क्या करना चाहती है? अंजलि ओजोन की रक्षा के लिए धुएँ निकालने वाली, धुएँ निकालने वालों के सामने हड़ताल करना चाहती है, पोस्टर लिखना चाहती है तथा नारे लगा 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 कर लोगों को जागरूक बनाना चाहती है। तीसरा प्रश्न है बच्चों, नीचे दिए गए कथनों को विस्तार से समझाइए। पहला है, हरियाली हरियाली लाओ पर्यावरण बचाओ। इसका आंसर है बच्चों, अपने स्वार्थ के लिए जंगलों का कटाव कर रहा है, जिससे वृक्ष का प्रमाण कम होता चला जा रहा है। वृक्षों, वृक्ष हमें ऑक्सीजन देते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को कम करते हैं, अर्थात वातावरण को वातावरण को शुद्ध करने का काम करते हैं। वृक्षों वृक्षों के अभाव में पर्यावरणीय प्रदूषण का प्रमाण बढ़ता चला जा रहा है। प्रदूषण के कारण प्रकृति का संतुलित, संतुलन बिगड़ रहा है। मानव जीवन संकट में पड़ जा रहा है। मान मानव जीवन को बचाने के लिए हमें वृक्षारोपण करना चाहिए। वृक्षों को काटने पर रोक लगानी चाहिए। वृक्षों की देखभाल देखभाल के लिए लोगों को जागरूक बनाना चाहिए, जिससे हरियाली आएगी, वातावरण शुद्ध होगा और पर्यावरणीय संतुलन स्थापित होगा। इसलिए हम हम सबको एक ही नारा लगाना चाहिए, हरियाली लाओ, पर्यावरण बचाओ, वृक्ष लगाओ। दूसरा है बच्चों, जल ही जीवन है। इसका उत्तर है बच्चों, पृथ्वी पर कुछ, पृथ्वी पर कुल पानी में से मात्र तीन प्रतिशत पानी ही हमारे लिए उपयोगी है। इसलिए हमें पानी के होने वाले व्यय को रोकना चाहिए। जल हमारा जीवन है। पानी के बिना कोई प्रवृत्ति कोई प्रवृत्ति संभव नहीं है। पानी के बढ़ते हुए उपयोग के लिए सावधानी रखनी चाहिए। पानी का प्रमाण कम हो हो रहा है। एक तो पानी का कम प्र, प्रमाण, दूसरे मनुष्य की प्रवृत्ति की प्रवृत्ति के कारण वार्ता वातावरण में तापमान में वृद्धि हो रही है। Carbon dioxide, carbon monoxide, methane gas की वृद्धि के कारण जल जल संकट खड़ा हो रहा है। चौथा प्रश्न है बच्चों, निम्नलिखित युक्तियाँ किसने किससे कही हैं बताओ। पहला है, दादाजी आपके आँसू क्यों निकल रहे हैं? तो इस, इसका आंसर अंजलि ने दादाजी से पूछा। दूसरा है, धुएँ के कण ओजोन गैस को नष्ट करते हैं। तो इसका आंसर है बच्चों, दादाजी ने अंजलि नीरज से कहा। तीसरा है बच्चों, पापा ऑफिस कैसे जाएँगे? इसका आंसर है बच्चों, अंजलि ने अंजलि ने नीरज से कहा। चौथा है बच्चों, फिर आपकी सांस में धुआँ आ गया होगा, पापा ने दादाजी से कहा।
यहाँ पांचवा प्रश्न है बच्चों, शब्द समूह के लिए एक शब्द दीजिए जो शुद्ध नहीं है, अशुद्ध। दूसरा है बच्चों, जन से युक्ति, जन से युक्त जीवन, जन जीवन। तीसरा है बच्चों, कफ से होने वाला रोग, तो खांसी। यहाँ बच्चों आपने अभ्यास और स्वाध्याय पढ़ा। आप लोगों को अभ्यास और स्वाध्याय के प्रश्नों के उत्तर अपनी नोटबुक में लिखना है और ये पाठ पढ़ना भी है।